Namaskar, GharkaZaikawithkhushbu में आपका स्वागत है। रामनवमी में बनने वाली Bhurkhunda प्रसाद की रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ लाई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। और मैं इसके सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में नोट कर दी हूँ, आप वहाँ से चेक कर लें। ये ऐसी प्रसाद है जो रामनवमी के पूजा में ज़रूर से ज़रूर बनता है, तो आप रामनवमी पूजा में इसे ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि इसके बिना रामनवमी पूजा अधूरी है। इस प्रसाद की यूज आप सत्यनारायण भगवान के पूजा में भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। तो हम एक बर्तन लेंगे, बर्तन में हम चावल का आटा ऐड करेंगे। आप हो सके तो आप यहाँ पे भुना हुआ गेहूं के आटे का भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो चावल का आटा लिया है, तो वहाँ पे ढाई सौ ग्राम मीठा लूँगी। मीठा गुड़ का ही पिघला हुआ रूप होता है। अगर आपके शहर में मीठा नहीं मिलता तो आप गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसे हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। और इसके कटोरी में जो लगा हुआ है मीठा, हम उसे वेस्ट क्यों करें, तो इसमें थोड़ा सा आटा डालकर इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए सारा आटा निकल गया ना। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। मैंने इसे सारे को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब ये रेडी हो गया है। अब मैं इसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी, आप गिनते जाइएगा। इसमें बादाम, खजूर, सौंफ, नारियल, किशमिश, काली मिर्च ऐड करेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। ये बहुत जल्दी बनने वाला प्रसाद है। आप चाहो तो आप इसमें इलायची भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक दो इलायची ऐड की हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूँ। जब रामनवमी पूजा में आप इस प्रसाद को बनाइएगा तो इसमें तुलसी का पत्ता ज़रूर ऐड करिएगा, क्योंकि भगवान विष्णु के कोई भी पूजा में तुलसी पत्ता होना बहुत ज़रूरी है। मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दी हूँ और इसके ऊपर से थोड़ी सी काली मिर्च और सौंफ ऐड कर देंगे। मेरी भुरकुंडा प्रसादी तैयार है। मैं इसे टेस्ट करती हूँ कि ये कैसा बना है।
सच में ये बहुत ही अच्छा बना है। अगर यकीन नहीं होता तो इस रामनवमी आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये कैसी बनी है। I hope आपको Bhurkhunda वाली रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे चैनल पर आ गए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए, क्योंकि सब्सक्राइब करने पे पैसा नहीं लगता, बट मेरा हौसला ज़रूर बढ़ता है आगे काम करने को। तो
तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है कनौजिया खुशबू वन डबल टू। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and Namaskar.